कोलम्बो में खेले गए निधास प्राफी त्रीकोनियेटी श्रिंखला के अंतिम लीग मुकाबले में भारत ने बांगलादेश को 17 रन से हरा कर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। प्रवे बल्लेबाजी करते हुए भारत ने बांगलादेश के सामने जीत के लिए 177 रन का लक्षे रखा। सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा और शिखर धवन ने जमकर बल्लेबाजी की और मैदान पर शांदार शांट्स लगाए। इस बीच शिखर धवन को थहरदी फै के स्कोर पर रुबेल हुसैन ने बोल्ड कर भारत को फ्ला जटका दिया। इसके बाद रोहित शर्मा और सुरेश रेना के बीच शतकिये साचेदारी देखने को मिली। अंतिम दस ओवर में भारत ने 105 रन बनाए। सुरेश रेना भी 47 रन बनाकर रुबेल हुसैन का ही शिकार बने। रोहित शर्मा 89 रन की शांदार पारी खेल कर पारी की अंतिम गेंड पर रन आउट हुए। निर्धारित 20 ओवर में भारत ने 3 विकेट के नुकसान पर 176 रन बनाए। जीत के लिए मिले 177 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री बांगलादेश की शुरुआत खराब रही। उनके सलामी बल्लेबाज लितन 107 रन बनाकर वाशिंगटन सुन्दर का शिकार बने। सुम्ने सरकार केवल बन रन का ही योगदान दे पाए। लेकिन इसके बाद मुश्फिकु रहीम ने बेहत्रीन बल्लेबाजी कर जीत की उम्मीद जगाई। पुछल्ले बल्लेबाजों में से सबीर रुमा ने 27 रन बनाए। लेकिन रन गती कम होने की वज़ह से बांगलादेश के बल्लेबाजों के उपर दबाव बन गया। इस तरह निरधारित 20 ओवर में बांगलादेश की टीम केवल 159 रन ही बना सकी। इस तरह भारत ने यह मैचासानी से 17 रन से अपने नाम कर लिया।